नमस्कार, मैं हूं गरिमा, स्वागत है आपका nine Bharat समाचार में। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से।
पेंसिल्वेनिया रैली में गोलीबारी के बाद डोनाल्ड ट्रंप सुरक्षित, संदिग्ध शूटर मृत। इटली में गुलामी से तैंतीस भारतीयों को बचाया गया, अत्याचारी गिरफ्तार। त्रिपुरा झड़प में आदिवासी युवक की मौत के बाद दुकानों में आगजनी, घरों में तोड़फोड़। बी एस पी नेता के आर्मस्ट्रांग के हत्या के एक आरोपी को मुठभेड़ में मार गिराया। रेल के चक्कर में रेल के शिकार हुए दंपत्ति।
Sponsored by Exclusio Decorative Surface, Acrylic, Interior Clads, Nurani Libas, Ready-Made, Textiles, Stitching. Evers, प्यार से घर संवारने दो।
पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को पेंसिल्वेनिया में एक प्रचार रैली के दौरान गोलीबारी होने पर मंच से हटाया गया। इस घटना ने दो हज़ार चौबीस के चुनावों से पहले सुरक्षा चिंताओं को और बढ़ा दिया है। अठहत्तर वर्षीय ट्रंप ने गोलीबारी की आवाज सुनकर अपना दायां कान पकड़ा और उनके चेहरे पर खून दिखाई दिया। सीक्रेट सर्विस एजेंट्स ने तुरंत ट्रंप को घेरा और उन्हें मंच से सुरक्षित हटाया। इस दौरान ट्रंप ने भीड़ की ओर एक मुट्ठी उठाई, जिससे उन्होंने अपने समर्थकों को विश्वास दिलाने की कोशिश की। अमेरिकी मीडिया ने बताया है कि संदिग्ध शूटर की मौत हो गई और एक राहगीर की भी गोली से जान चली गई। पूर्व राष्ट्रपति सुरक्षित हैं। सीक्रेट सर्विस ने एक्स पर पोस्ट किया। इस घटना ने आगामी चुनावों के मद्देनजर सुरक्षा व्यवस्था पर नए सिरे से चर्चा छोड़ दी है। इटली के उत्तरी वेरोना प्रांत में शनिवार तेरह जुलाई को कम से कम तैंतीस भारतीय मजदूरों को गुलामी जैसी कार्य परिस्थितियों से बचाया गया और अत्याचारियों से लगभग आधा मिलियन यूरो जब्त किए गए। ये घटना इटली के श्रम शोषण की बढ़ती समस्या को उजागर करती है। जून में एक भारतीय फल तोड़ने वाले की मशीनरी से हाथ कट जाने के बाद दुखद मृत्यु हो गई थी। पुलिस की रिपोर्ट के अनुसार आरोपियों ने, जो खुद भी भारतीय मूल के हैं, साथ ही नागरिकों को मौसमी कार्य परमिट पर इटली लेकर आए और उन्हें बेहतर भविष्य का वादा करके सत्रह हजार यूरो की मांग की। जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव के नजदीक आने के साथ केंद्र ने जम्मू और कश्मीर के उपराज्यपाल एल जी की शक्तियों को स्पष्ट और विशेष रूप से परिभाषित कर दिया है। ये नई शक्तियां पुलिस अधिकारियों के पदस्थापन और स्थानांतरण, भारतीय प्रशासनिक सेवा आई ए एस और भारतीय पुलिस सेवा I P S जैसे अखिल भारतीय सेवाओं, भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ए सी बी और अभियोजन की स्वीकृति या अस्वीकृति से संबंधित मामलों पर लागू होगी। शुक्रवार को एक जारी अधिसूचना के तहत दो हज़ार उन्नीस के जम्मू और कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश की सरकार के कामकाज के नियमों में संशोधन किया गया। इस अधिसूचना में कहा गया है कि किसी भी प्रस्ताव को जो पुलिस, जन सार्वजनिक व्यवस्था, अखिल भारतीय सेवाओं और भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो के संदर्भ में वित्त विभाग की पूर्व स्वीकृति की आवश्यकता करता है, उपराज्यपाल की शक्ति का प्रयोग करने से पहले मुख्य सचिव के माध्यम से उपराज्यपाल के समक्ष रखा जाएगा।
सूत्रों ने बताया है कि विधानसभा चुनावों के बाद एक राज्य सरकार और विधायिका की स्थापना के मद्देनजर इस उपनियम को जोड़ा गया है ताकि जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम दो हज़ार उन्नीस के धारा बत्तीस के संदर्भ में किसी भी अस्पष्टता को समाप्त किया जा सके। इस धारा के तहत जम्मू और कश्मीर की विधायिका को राज्य सूची में किसी भी मामले के लिए कानून बनाने का अधिकार है, सिवाय पुलिस और जन सार्वजनिक व्यवस्था के या समवर्ती सूची के। त्रिपुरा के धलाई जिले में एक आदिवासी युवक की मौत के बाद कई दुकानों में आग लगा दी गई और घरों को नुकसान पहुंचाया गया। इस घटना के बाद प्रशासन ने निषेधाज्ञा लागू की, पुलिस ने शनिवार को बताया। उन्नीस वर्षीय कॉलेज छात्र जो सात जुलाई को धलाई जिले के गंडातविसा में दो समूहों के बीच झड़प हो गई और गंभीर रूप से घायल हुआ था, शुक्रवार को जी बी पी अस्पताल में दम तोड़ दिया। अधिकारियों ने बताया कि शुक्रवार की आगजनी के बाद गांव में अतिरिक्त पुलिस बल तैनात कर दिया गया है और इलाके की इंटरनेट सेवाएं निलंबित कर दी गई। युवक की मौत के संबंध में चार लोगों को गिरफ्तार किया गया है। धलाई एस पी अविनाश राय ने कहा, जब उसका शव गंडातविसा में वापस लाया गया तो भावनाएं उग्र हो गई और गुस्से में कुछ घरों और दुकानों में तोड़फोड़ की गई। हमने हत्या के मामले में चार लोगों को गिरफ्तार किया है। बी एस पी राज्य नेता के आर्मस्ट्रांग की हत्या के मामले में गिरफ्तार किए गए आरोपियों में से एक हिस्ट्री शीटर तिरुवेंगडम को मुठभेड़ में पुलिस ने मार गिराया। पुलिस ने इस हत्या के संबंध में गिरफ्तार किए गए सभी ग्यारह संदिग्धों से पांच दिनों तक पूछताछ की। सुबह सात बजे तिरुवेंगडम को हथियार बरामद करने के लिए माधवरम के पास एक जगह पर ले जाया गया। हथियार वो थे जिनसे उन्होंने आर्मस्ट्रांग की हत्या की। तिरुवेंगडम ने एक एस आई पर हमला करने की कोशिश की और भागने की कोशिश की, जिस पर पुलिस टीम ने उस पर गोली चला दी। उसे चोटें आईं और तुरंत सरकारी स्टैनली अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टर्स ने उसे मृत घोषित कर दिया। पाली जिले के मारवाड़ जंक्शन तहसील के गोरमघाट रेलवे स्टेशन के नजदीक जोगमंडी पुल पर घूम रहे दंपत्ति ने ट्रेन को देखकर पुल से छलांग लगा दी। सोजत रोड के नजदीक हरियामाली निवासी राहुल मेवाड़ा और जानवी मेवाड़ा दोनों पति पत्नी गोरमघाट घूमने के लिए आए, जो दोनों जोगमंडी पुल पर घूम रहे थे। अचानक कामली घाट से मारवाड़ पैसेंजर ट्रेन नजदीक आ रही थी और अपनी ओर ट्रेन को आता देख राहुल और जानवी ने पुल से नीचे छलांग लगा दी। अपनी पत्नी जानवी को पुल से छलांग लगाता देखकर राहुल ने भी छलांग लगा दी। हालांकि घुमावदार पुल होने से ट्रेन की गति कम हो गई थी और ट्रेन की चालक की सूझबूझ से ट्रेन को पुल पर चढ़ते ही ट्रेन को रोक दिया गया, लेकिन दंपत्ति ने ट्रेन को अपनी ओर आता देख वो हक्के बक्के हो गए और पुल से नीचे छलांग लगा दी। ट्रेन चालक और गार्ड ने पुल से नीचे उतरकर दोनों दंपत्ति को लेकर आए, जो गंभीर अवस्था में घायल थे, जिनको फुलाद रेलवे स्टेशन ले जाया गया। वहां से एम्बुलेंस की मदद से जानवी को पाली और राहुल को जोधपुर एम्स में गहन चिकित्सा वार्ड में भर्ती करवाया गया, जहां इन दोनों का ही इलाज जारी है।
Navbharat समाचार से मुकेश सोनी की रिपोर्ट।
शुरू से बताओ।
मेरी सिस्टर और उनके हस्बैंड के साथ में और फ्रेंड के साथ में गोरमघाट घूमने के लिए गए थे। पुल पे फोटोशूट कर रहे थे। फोटोशूट करते ही अचानक ट्रेन आई। ट्रेन को देखते ही उनको अचानक से घबराहट हुई और घबराहट होने के कारण वो पुल से नीचे गिर गए और उनके साथ ये हादसा हो गया।
क्या नाम आपका?
गायत्री।
कितने लोग थे वो कुल?
चार लोग थे।
घायल कितने हुए उसमें से? घायल कितने हुए उसमें?
दो लोग घायल हुए।
और कहाँ के रहने वाले थे ये?
बगड़ी।
पगड़ी।
छत्रपति संभाजीनगर में एक सार्वजनिक सभा को संबोधित करते हुए ए I am I am प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने भारतीय लोकतंत्र की प्रतिनिधि प्रकृति पर सवाल उठाया। ओवैसी ने कहा कि महाराष्ट्र में ओ बी सी समुदाय के उम्मीदवारों ने चुनाव जीतकर सांसद बनने में सफलता पाई, लेकिन राज्य में कोई भी मुस्लिम उम्मीदवार जीत न पाया। उन्होंने ये भी टिप्पणी की कि भारतीय संसद में पहली बार उच्च जाति और ओ बी सी सांसदों की संख्या समान हो गई है। ओवैसी ने सवाल किया, हम ये दावा करते हैं कि भारतीय लोकतंत्र एक प्रतिनिधि स्वरूप का लोकतंत्र है। यदि किसी विशेष समुदाय का कोई भी उम्मीदवार चुनाव नहीं जीतता तो लोगों को इस पर गंभीरता से विचार करना चाहिए। जब मुसलमान सभी को वोट दे रहे हैं तो हमारे उम्मीदवार चुनाव में क्यों नहीं जीत पा रहे। उनकी टिप्पणियों ने एक बार फिर से चुनावी प्रतिनिधित्व और समानता के मुद्दों पर ध्यान केंद्रित कर दिया है।
महाराष्ट्र में ओ बी सी समाज के एम पी जीत कर आए, मगर एक भी मुसलमान एम पी नहीं जीता। तो ये भारत की जो हमारी जमहूरियत है, हम ये दावा करते कि हमारी जमहूरियत, हमारी लोकशाही जो है वो एक रिप्रेजेंटेटिव फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी है। अब रिप्रेजेंटेटिव फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी में आपका हर समाज का एम पी जीत कर जाता है महाराष्ट्र से, और एक समाज का कोई एम पी नहीं जीतता है तो मुसलमान समाज का है। तो ये बात इन तमाम जिम्मेदारों को सोचने की जरूरत है और हमारी कोशिश यही है कि जो औरंगाबाद से इम्तियाज जलील साहब को कामयाबी नहीं मिली, इसका ना सिर्फ महाराष्ट्र के पूरे मुस्लिम समाज में एक गम है, गुस्सा है, और वो गम और गुस्सा ये कह रहा है कि भाई हर समाज का आदमी जीत रहा है, हमारा एक एम पी था मुस्लिम समाज का, उसको हराने के लिए सब मिलकर उसको हरा दिया। तो ये सच्चाई है। और भारत की पार्लियामेंट में आज पहली मर्तबा ऐसा हुआ है कि अपर कास्ट और backward O B C, other backward class का रिप्रेजेंटेशन बराबर हो चुका है।
तेरह जुलाई को नरसिंगी स्थित एक अपार्टमेंट की खिड़की का कांच एक आवारा गोली से टूट गया। गोली खिड़की को भेदती हुई आवासीय अपार्टमेंट की पांचवी मंजिल की दीवार पर जा लगी। स्थानीय मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार हैदराबाद के मणिकोंडा स्थित अपार्टमेंट के निवासी शनिवार सुबह जब ये घटना घटी तब वो टहलने गए थे। गोली बेडरूम की खिड़की से अपार्टमेंट में घुसने के बाद कांच के टूटने की आवाज सुनकर पालतू कुत्ता चौंक गया। अपार्टमेंट में रहने वाले दंपति जब घर लौटे तो पालतू कुत्ता लगातार भौंक रहा था और उन्हें हैदराबाद में अपने अपार्टमेंट के अंदर बिस्तर के नीचे गोली का खोल मिला। घटना की सूचना तुरंत पुलिस को दी और मामला दर्ज किया गया। हैदराबाद पुलिस को संदेह है कि गोली पड़ोस के तेलंगाना पुलिस अकादमी से अपार्टमेंट में आई है, जहां शुक्रवार से फायरिंग प्रशिक्षण चल रहा था। पुलिस ने छह महीने के एक बच्चे के अपहरण मामले में तीन आरोपियों को पकड़ा है और एक अन्य मामले में मोटरसाइकिल चोरी के मामले में पांच आरोपियों को गिरफ्तार किया और विभिन्न पुलिस सीमाओं की बारह बाइक बरामद की। नवभारत समाचार से अहमद जबारी की report।
Good evening everyone. ये आज जो प्रेस मीट रखी गई है, दो केसेस मीर चौक पुलिस स्टेशन में ही जो हुए हैं उसके बारे में सबको बताने के लिए रखा गई है। एक इसमें किडनैपिंग केस है और एक बाइक थेफ्ट केस में जो गैंग इन्वॉल्व है उसके बारे में, जो बाइक रिकवरी है, जो गैंग को पकड़ा गया है उसके बारे में बताने के लिए ये प्रेस मीट रखी गई। पहले case crime number one sixty three of two thousand twenty three under section new law one thirty seven subsection two read with three subsection five of B N S, जिसमें एक छः महीने का बच्चा, जो हमारी कंप्लेनेंट हबीबुन निसा है, उनका छः महीने का बच्चा जो है ये किडनैप हुआ था। इस पूरे सिलसिले में तीन एक्यूज्ड इन्वॉल्व पाए गए, जिसमें A one Nasreen Begum, A two Noorjahan Begum और ए थ्री मोहम्मद आदिल है। इसमें A two A three husband wife है और ए वन जो है वो सिस्टर है ए टू की। ये जो ए वन है इसमें नसरीन बेगम वो पाटन चेरेहू की रहने वाली है और उनका कोई बच्चा नहीं है, और वो बार बार अपनी बहन और उनके हस्बैंड से कहती थी, जो ए टू ए थ्री है, कि आप जाके किसी दरगाह से एक छोटा बच्चा उठा लाइए मेरे लिए। उसी सिलसिले में ए टू और ए थ्री ये नेल्लोर में बारह शहीद दरगाह है, वहाँ अक्सर जाते रहते थे और उसमें ये हमारी जो कंप्लेनेंट से इनका परिचय हुआ, हबीबुन निसा, मुलाकात हुई और उसको ये बोल के कि हम आपको हैदराबाद ले जाएंगे, आपको एक नर्स का जॉब दिलाएंगे बोल के कन्विंस करके वो हैदराबाद लेके आए। और जब वो हैदराबाद पहुँचे, M G B S bus stand के पास सुलभ कॉम्प्लेक्स में उसको फ्रेश अप होने के लिए भेजे और उसी टाइम पे उस छः महीने के बच्चे को किडनैप करके ले गए। और जब ये इन्फॉर्मेशन हमारे मीर चौक पुलिस स्टेशन को पता चली तो तुरंत ही, क्योंकि ये बहुत ही छोटा बच्चा और बहुत ही गंभीर घटना थी, तुरंत ही इसमें एक्शन लिया गया। Near by C C T V camera और chain of C C T V cameras verify किए गए और पूरा किधर से किधर तक वो एक्यूज़ उस बच्चे को लेके गए हैं, आ, लोगों से वेरीफाई किया गया, C C T V check किए गए और फाइनली वो बच्चा हमें मिल गया। और इसमें उनके मदर फादर ने हमारी पुलिस और टीम को बहुत thank you बोला और एक अच्छा इसमें हमारे पुलिस ने काम किया। इस पूरे सिलसिले में जो अच्छा काम किए हैं। उसमें under the guidance of additional D C P South Zone Jahangir, A C P Mir Chowk, inspector Mir Chowk, D I Mir Chowk and उनकी इंटायर टीम ने बहुत ही बढ़िया काम किया।
केवल आपको कुछ करना था तो इसमें अमेंडमेंट कर देते हैं। जो मेजर मेजर धाराएं हैं उनका जो सेक्शन था उनको बदलना नहीं चाहिए था।
राजद्रोह के अपराध को इन्होंने अपने तरीके से बदल दिया। सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया ये उपनिवेशिक कानून है, राजद्रोह क्या होता है?
तो जो समझदार है उसको पढ़ लेगा। मेरे मानना ऐसी कोई दिक्कत नहीं आएगी।
क्योंकि आतंकवादियों की आड़ में यदि आम आम नागरिकों को परेशानी में डालेंगे तो इससे भी अराजकता पैदा होने की संभावना।
पुलिस को भी प्रॉब्लम है, जजेस को भी प्रॉब्लम है, एडवोकेट्स को भी प्रॉब्लम है।
जो महिलाएं आरोप तो लगा देती है मगर बाद में पलट जाती थी, अब उनके पलटने की संभावना इसमें कम हो जाएगी।
तुरंत आपको न्याय देना है, दो तीन पेशी से ज़्यादा आप जो है तारीख आगे नहीं दे सकते।
नमस्कार। देश में एक जुलाई से नया कानून, जो तीन नए कानून लगे हैं, लगभग एक सौ सत्तर साल पुराने कानून के बाद अब नया कानून आया है। इस नए कानून से जनता पर क्या प्रभाव पड़ने वाला, जनता कितनी खुश है, नाखुश है, आइए हम बात करते हैं शहर के अधिवक्ताओं से। सर, ये भी नया कानून जो एक जुलाई से चालू हुआ है, क्या कुछ नयापन है इसमें?
कई चीज़ें कई चीज़ें इसमें नई अमेंड हुई हैं। नए कानून को लाने का मकसद जो रहा है, प्रथम दृष्टया इसे पढ़ने पर यह लगा है कि न्याय जल्दी, सुलभ और सरल तरीके से किस तरह लोगों को मिल सके, प्रार्थी को, अप्रार्थी को, मुलजिम को, फरियादी को। यही उद्देश्य रहा है नए कानून को लाने का। नए कानून में एफ I R दर्ज कराना, जिस तरह पहले जो एक टिपिकल सिस्टम था, एक आम आदमी थाना कचहरी थाने में जाने से घबराता था, वही व्यवस्थाएं जरिए मोबाइल, जरिए ईमेल हो गई है। संबंधित एस एच ओ को वह आदमी अपने मोबाइल से या मेल से मुकदमा दर्ज करवा सकता है। ये इसमें कई प्रक्रियाएं की गई। दूसरी, इसमें जीरो एफ I R का भी एक प्रावधान आया है कि वह किस क्षेत्र में कहाँ है और जहाँ उसका कहीं अन्य जगह जहाँ वह सहज नहीं है मुकदमा दर्ज कराने से, तो उस क्षेत्र से वह जीरो एफ I R वहाँ संबंधित अपनी रीच में, अपनी पहुँच में जो पुलिस स्टेशन आता है वहाँ जाकर मुकदमा दर्ज करा सकता है। तो जहाँ अपराध घटित हुआ है संबंधित एस एच ओ उस मुकदमे को वहाँ ट्रांसफर कर देगा। इस तरह के छोटे मोटे इस तरह के अमेंडमेंट आए ताकि व्यवस्थाएं सहज और सरल हो सके।
सर, आखिर कानून को परिवर्तन करना पड़ा, तीन नए कानून लाने पड़े, क्या जरूरत आन पड़ी थी ऐसी?
देखिए, सरकार का मानना था कि आज़ाद हुए तकरीबन पचहत्तर साल में हो चुके हैं, तो उस वक्त की आवश्यकताओं में और आज की आवश्यकताओं में काफ़ी फ़र्क है। ये इक्कीसवीं सदी का भारत चल रहा है जहाँ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और सोशल मीडिया का ज़माना है, तो पचहत्तर वर्षों में उनको लगा कि हम आम आदमी तक किस प्रकार न्याय की सुलभता से और जो सबसे ज़्यादा जो आजकल डिजिटल पोर्टल पर जो लोग जुड़ चुके हैं, तो उस पोर्टल के माध्यम से हम किस प्रकार लोगों के साथ में सुलभ व्यवहार कर सकें। लेकिन हमारा मानना ये था कि एक जैसे आज एक, एक धारा है I P C की चार सौ बीस, फोर ट्वेंटी जो छल का अपराध है, तो वो एक धारा नहीं, वो एक जनमानस में एक विश्वास, जनमानस में हर आदमी को जानकारी भी है। जैसे हम एक आदमी को कहते हैं कि देखो चार सौ बीस आदमी, जिसका मतलब ये था कि कुछ धाराएं ऐसी थी जो जनमानस में समा चुकी थी कि तीन सौ सात का मतलब क्या होता है, तीन सौ बावन का मतलब क्या होता है, तीन सौ छिहत्तर का मामला क्या होता है, तीन सौ दो का मामला क्या होता है। तो हमें लगता है कि केवल आपको कुछ करना था तो इसमें अमेंडमेंट कर देते हैं, जो मेजर मेजर धाराएं हैं उनको ना, उनका जो सेक्शन था उनको बदलना नहीं चाहिए था, उससे हमें ज़्यादा सहूलियतें होती। नहीं तो क्या होता कि आज पुलिस को भी प्रॉब्लम है, जजेस को भी प्रॉब्लम है, एडवोकेट्स को भी प्रॉब्लम है, वापस नए तरीके से नाम चालू करने पड़ेंगे, नए तरीके से आपको कानून को पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, बड़े लेवल पे बहुत उलटफेर हो चुका है।
अभी सर देखा गया है कि लगभग पंद्रह दिन हो चुके हैं कानून लागू हुए और अब ना तो पुलिस पूरा इसको समझ पा रही है ना एडवोकेट्स इनको समझ पा रहे हैं। आखिर ऐसा क्यों हुआ?
नहीं, समझ तो पा रहे हैं, लेकिन कोई प्रक्रिया को समझने में और देखने में समय लगता है, पढ़ना पड़ेगा। और जहाँ तक मेरा मानना है कि जो आपका कहना नए कानून क्यों लाने पड़े, जेलों में ऐसे कई अपराधी बंद पड़े हैं जिनको समय के साथ जमानत या न्याय मिल जाना चाहिए, वो भी किया गया है। और साथ ही ऐसे अपराध घटित हो जिनकी अपराध नहीं मान के जो दर्ज नहीं होते के भी प्रावधान किया, तो दोनों को रिलीफ मिली। ऐसा नहीं कि पर्टिकुलर इससे किया गया। और जो बहुत पुराना कानून था, समय बदला, इक्कीस सदी हम जा रहे हैं, अपराध के नए नए तरीके लोगों ने ढूंढ लिए हैं, तो जो नए नए तरीके ढूंढ लिए उनको इलेक्ट्रॉनिक मोड से उनको पकड़ने का प्रयास किया गया, तो ऐसा नहीं है। और जहाँ तक पढ़ने वाली बात है, सबको समझना तो पड़ता ही है। ओवरऑल वो थोड़ा बहुत समय तो लगता है, लेकिन समझ जाएंगे। पढ़ना तो हर चीज़ में पड़ता है, आज कोई सत्तर साल तो, तो भी उसको पढ़ना पड़ रहा है, तो कानून तो कानून है।
अभी आपको क्या समझ, किन समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है?
नहीं, अभी ऐसी समस्या इसलिए नहीं है कि जो पुराने जो मुकदमे उसी धाराओं में चल रहे हैं, और जो नए जो अपराध वो उसमें आएंगे, और जो आएंगे तब तक तो हर कोई को सीखना है, जैसे अपराध करते है वो समझना है और पढ़ के उसको देखना है, जो पढ़ा है और जो समझदार है उसको पढ़ लेगा। तो मेरा ये मानना है इसको दिक्कत नहीं आएगी। और जहाँ तक मैं मानूँ जो तरीके इसमें बदलाव आवश्यक थे, माननीय न्यायालयों ने बार बार जो प्रति सिद्धांत प्रतिपादित किया कि ऐसा होना चाहिए, उन्हीं को सामने रखकर कानून बदलाव किए। मेरा मानना है समय के साथ बहुत अच्छा कानून है और सब समझेंगे और इससे जनता को फायदा मिलेगा।
सर मोटा मोटा क्या परिवर्तन हुआ, जनता कितनी इसमें सहज ढल पाएगी, कि कितना समय लगेगा?
जो राजद्रोह का अपराध है, राजद्रोह के अपराध को इन्होंने अपने तरीके से बदल दिया। सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया ये उपनिवेशिक कानून है, राजद्रोह क्या होता है, तो उन्होंने इसको चेंज करके टेररिज्म वाले सिस्टम के अंदर इसको डाल दिया है कि ये ये जो कृत्य है वो आपके आतंकवाद की श्रेणी में आएंगे। तो लोगों को भय पैदा करना वो भी एक आतंकवाद की श्रेणी में उसको खींच के डाला जा सकता है। तो इस कानून के दुरुपयोग की आतंकवाद की आड़ में भी साधारण जो प्रदर्शन होते हैं, जुलूस होते हैं, उससे भी पब्लिक में भय पैदा हो सकता है। तीन दिन का कर्फ्यू लग रहा है, बंद होते हैं, तो उसमें भी भय पैदा हो सकता है। पर हर कार्यवाही जिसको आप लोगों में आंदोलन, जुलूस वगैरह निकलते हैं, उससे आतंकवादी घटनाएं नहीं होती, क्योंकि आतंकवादियों की आड़ में यदि आम आम नागरिकों को परेशानी में डालेंगे तो इससे भी अराजकता पैदा होने की संभावना।
मोटा मोटा अपन ये देखा कि अभी जो नए कानून आए हैं, महिलाओं के लिए हैं, बलात्कार के मामले हुए हैं, उनमें कितना क्या परिवर्तन हुआ है?
इससे एक फर्क पड़ेगा कि जो महिलाएं आरोप तो लगा देती है मगर बाद में पलट जाती थी, अब उनके पलटने की संभावना इसमें कम हो जाएगी और एक्चुअल जिसके साथ में घटना हुई वही वहाँ पे मजिस्ट्रेट के सामने इलेक्ट्रॉनिक और उस सिस्टम से बयान देगी तो उसमें पलटने की संभावना कम होगी। तो एक्चुअल केसेस तो सामने आने चाहिए, मगर जो फर्जी केस बनाए जाते हैं वो हतोत्साहित भी होनी चाहिए। इस कानून में मैं सोचता हूँ ये फायदा होगा कि फर्जी केसेस को रोक पाएंगे और एक्चुअल लोगों को हमें सोसाइटी सपोर्ट करके उसको आगे लाना चाहिए कि महिलाओं पे अपराध रुके, बच्चों पे अपराध रुके।
तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख सुनते आए हैं, अब क्या यही होगा या कुछ परिवर्तन नजर आएगा?
देखिए, मैं आपके माध्यम से धन्यवाद देना चाहता हूं देश के प्रधानमंत्री जी को, गृह मंत्री जी को, जिन्होंने बहुत ही अच्छा कानून, एक आधुनिक भारत के निर्माण का ये कानून बनाया है, नींव रखी है आधुनिक भारत की। बी एन एस जो कानून बना है, त्वरित न्याय न्याय मिलेगा। जिस प्रकार आपने अभी कहा कि तारीख पे तारीख वाला जो फिल्मों में भी डायलॉग आता है, वो डायलॉग बंद होने वाला है। ये आधुनिक भारत है, इसमें त्वरित न्याय मिलेगा, पीड़ित को न्याय मिलेगा, अपराधी को सजा मिलेगी। नया कानून में बाकायदा ये जो है अमेंडमेंट किया गया है कि तुरंत आपको न्याय देना है, दो तीन पेशी से ज़्यादा आप जो है तारीख आगे नहीं दे सकते, न जज दे सकता है न एडवोकेट ले सकता है। इस प्रकार का जो कानून है उसको अमली जामा पहनाने का काम इस भारतीय न्याय संहिता में किया गया है। जब हम नाम लेते हैं भारतीय का तो भी मन में खुशी महसूस होती है। तो आज जो ये अमेंडमेंट किया गया बहुत ही अच्छा अमेंडमेंट है। इसमें जिस प्रकार के कानून जोड़े गए हैं, आज इक्कीसवीं सदी में जिस प्रकार हर व्यक्ति की जेब में एक मोबाइल पाया जाता है, उस मोबाइल को वो अपनी सेल्फी खींचने के लिए, वीडियो बनाने के लिए काम लेता है। तो उस वीडियो को अगर कोई अपराध हो रहा है और किसी ने वीडियो बनाया और उस अपराध को वो पुलिस तक पहुंचाता है तो वो भी सुसंगत तथ्य माना जाएगा, उसको भी जो है साक्ष्य की श्रेणी में लिया गया है और प्रथम साक्ष्य की श्रेणी में लिया गया है। तो ये बहुत ही अच्छा अमेंडमेंट है। और राजद्रोह को ख़त्म करके, और अगर मान लीजिए मॉब लिंचिंग हो रही है, कोई एक विशेष द्वारा हत्या की जा रही है वातावरण बना करके, तो उनको भी सजा का प्रोविजन दिया गया है। और बच्चों और बुजुर्गों के लिए भी बहुत अच्छी न्याय की व्यवस्था की गई है कि उन्हें थाने पर नहीं जाना पड़ेगा, घर बैठे उन्हें न्याय मिलेगा। जिस प्रकार मैं मैंने जब वकालत शुरू की थी तो एक व्यक्ति जो है थाने के भ्रम में उलझ गया कि एक तरफ गया तो कि साहब रायला थाना है और दूसरी तरफ गया तो दूसरा थाना है। तो वो जिस जगह खड़ा था वो दोनों थानों के बीच की जगह थी, तो न इस वाले थाने ने मुकदमा दर्ज किया न उस वाले थाने ने मुकदमा दर्ज किया। वो बेचारा बहुत परेशान था, मेरे पास आया तो उसको हमने न्याय दिलाने का काम किया। लेकिन उसका भी आज कानून बना दिया गया है कि व्यक्ति के साथ अगर कहीं भी अपराध होता है तो वो कहीं भी जाकर के और अपनी एफ I R कटवा सकता है, उसको इस चक्कर में नहीं पड़ना है कौन सा थाना लग रहा है कौन सा नहीं लग रहा है। तो ये बहुत बड़ी बात है, आज पीड़ित को न्याय मिलेगा और अपराधी को सजा मिलेगी। बहुत अच्छी ये भारतीय न्याय संहिता बनाई गई है।
तो जैसा कि आपने देखा, अधिवक्ताओं का कहना था कि समय के साथ साथ कानून में परिवर्तन बहुत जरूरी है और लगभग एक सौ तिहत्तर साल, एक सौ चौहत्तर साल पुराने कानून में जो परिवर्तन हुए हैं जनता के लिए
फायदेमंद होगा, ये तो आने वाला वक्त ही बता पाएगा।
भीलवाड़ा से Bharat समाचार संवाददाता लोकेश तिवारी।
पेंसिल्वेनिया रैली में गोलीबारी के बाद डोनाल्ड ट्रंप सुरक्षित, संदिग्ध शूटर मृत। इटली में गुलामी से तैंतीस भारतीयों को बचाया गया, अत्याचारी गिरफ्तार। त्रिपुरा झड़प में आदिवासी युवक की मौत के बाद दुकानों में आगजनी, घरों में तोड़फोड़। बी एस पी नेता के आर्मस्ट्रांग के हत्या के एक आरोपी को मुठभेड़ में मार गिराया। रेल के चक्कर में रेल के शिकार हुए दंपत्ति।
Sponsored by Exclusio Decorative Surface, Acrylic, Interior Clads, Nurani Libas, Ready-Made, Textiles, Stitching. Evers, प्यार से घर संवारने दो।
अभी के लिए इतना ही। लगातार खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।